ये मेल मैंने IIT roorkee को कर दिया है। UPSC और आईआईटी के बीच में ऐसा कोई डिस्कशन, हम किसी की ये अपॉर्चुनिटी नहीं छीन सकते यार कि आप सिर्फ GATE दो या फिर आप सिर्फ ये। नमस्कार दोस्तों, देखिए दो अलग अलग एग्जाम्स का एक सिंगल डे क्लैश होना कोई नई बात नहीं है। ऐसा पास्ट में भी कई बार हो चुका है जहां पर दो एग्जाम्स एक सिंगल डे पे क्लैश हुए हैं। कई बार ऐसा भी हुआ है जहां पर कि एक एग्जाम और दूसरे एग्जाम का इंटरव्यू एक दिन पे क्लैश हो गया। जैसे अभी हाल फिलहाल में ही एनपीसीआईएल का एग्जाम और एसएससी जेई का इंटरव्यू क्लैश हो गया था। मज़े की बात यह है कि ऐसा जब भी होता है, जब भी दो एग्जाम से एक सिंगल डे पे क्लैश करते हैं तो दोनों में से कोई अपनी डेट चेंज नहीं करता है। वो बोलता है कि भाई तुम चूज़ कर लो, तुमको कौन सा एग्जामिनेशन देना है, बच्चों के ऊपर डाल देते हैं। बट जनरली ऐसा पीएसयू लेवल पे होता है कि दो पीएसयू के एग्जाम अगर जनरली एक दिन क्लैश कर जाते हैं तो they may or may not change, most of the times they don't change. But अगर मैं आपसे पूछूं कि यार इंजीनियरिंग डोमेन में ऐसे कौन से दो एग्जाम्स हैं जिनके लिए आपके दिल में बहुत ह्यूज रिस्पेक्ट है, सबसे प्रेस्टिजियस एग्जाम्स जिसको आप मानते हो, तो शायद पहला एग्जाम का नाम आप GATE लोगे और दूसरे एग्जाम का नाम आप इंजीनियरिंग सर्विसेज लोगे। GATE क्योंकि आपका आई कंडक्ट करवाती है जो डायरेक्टली एमएचआरडी के अंदर आता है। सेकेंडली जो आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज वो UPSC कंडक्ट करवाती है, और दोनों ही बॉडीज़ के लिए सबके दिल में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। बट बात ये कि क्या रिस्पेक्ट सिर्फ एक तरफा है, मतलब कि सिर्फ हम ही रिस्पेक्ट करें इन सारी प्राइम जो आपकी ऑर्गेनाइजिंग बॉडीज़ हैं, इनको भी तो स्टूडेंट्स का ख्याल रखना चाहिए ना। तो आप बोलोगे सर ऐसा क्या हो गया, इन्होंने स्टूडेंट्स का ख्याल क्या नहीं रखा। असल में IIT roorkee और UPSC ने एक ऐसी चूक कर दी है ना, इसका मुझे एज ऑफ now कोई सोल्यूशन नज़र नहीं आ रहा है। मैंने बहुत सारे इसके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बना के देखे, बट इसका कुछ हल निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। मेरे पास जो सोल्यूशन है वो ज़रूर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि क्या बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन हो सकता है। बट ये जो चूक इन्होंने की है, इससे यार जितने भी इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं, B.E students, B.Tech Students, उनके लिए ये कहीं ना कहीं पे ये चूक काफ़ी Unfair है मेरे हिसाब से। ठीक है, आइए चर्चा करते हैं मामला क्या है पूरा का पूरा। सबसे पहली चीज़ तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जल्दी से एक UPSC का कैलेंडर शो कर देता हूँ। UPSC असल में जनरली ईयर के स्टार्टिंग में ही पूरे साल का कैलेंडर आपको दे देती है, जिसमें आपको पता होता है कौन से एग्जामिनेशन कौन कौन से डेट पे होने वाले हैं। उसमें अगर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज का नाम देखेंगे तो इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जामिनेशन आपको दिख रहा होगा यहाँ पर नाइन्थ ऑफ फेब संडे को ये एग्जाम होता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, आज से पहले क्या होता था, आज से पहले जब भी UPSC इंजीनियरिंग सर्विसेज के एग्जामिनेशन करवाती थी, प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन, तो जनरली वो फेब के थर्ड वीक में होता था। ठीक है, तो अगर आप फेब का एक, एक मैप बना के देखें तो फेब का जो फर्स्ट वीक होता था उसका वीकेंड GATE के लिए रिजर्व होता था, दूसरे वीक का वीकेंड वो भी GATE अपने लिए रिजर्व कर लेता था, और जो तीसरा वीकेंड होता था फेब का वो UPSC मांग लेता था कि भाई ये हमें दे दो, क्योंकि जनरली एग्जाम्स हमेशा वीकेंड को ही होते हैं, आप वीक डे पे इतने बड़े एग्जाम्स नहीं करवा सकते हो क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसको अटेंड करते हैं, college going, job going, droppers, है ना, तो सबको ध्यान में रखते हुए वीकेंड सबसे बेस्ट सिनेरियो कंसिडर किया जाता है। बट अगर आप यहाँ पे थोड़ा गौर से देखें तो गड़बड़ क्या, क्या हो रही है। गड़बड़ इस बार ये हो रही है कि UPSC ने बिना इस बात को सोचे समझे कि भाई जो आपका फेब है उसका जो सेकेंड वीक है, यानी कि ये जो नाइन्थ ऑफ फेब आपको दिख रहा है, ये तो पहले GATE के लिए रिजर्व हुआ करता था, तो UPSC को इस बात का ख्याल रखना चाहिए था कि यार जनरली GATE इसके लिए रिजर्व कर लेता था अपनी डेट, तो इनको अपनी डेट को अकॉर्डिंगली जो पहले से ट्रेंड चला आ रहा है, यानी कि थर्ड वीक ऑफ फेब का जो वीकेंड होता था उसमें सेट करना चाहिए था, बट ऐसा हुआ नहीं है। अब मुझे ये नहीं पता यहाँ पर कि UPSC और आईआईटी के बीच में ऐसा कोई डिस्कशन हुआ है कि नहीं हुआ है, इन लोगों ने आपस में कोई बात की है कि नहीं की है, और अगर इन लोगों ने आपस में कोई बात नहीं की है तो फिर यार ये बहुत ही सीरियस इशू है, इसका एक पर्टिकुलर सोल्यूशन जल्द से जल्द हम लोगों को निकालना पड़ेगा, अदरवाइज ये सबके लिए थोड़ा सा हार्मफुल तो रहेगा ही। ठीक है, तो आइए डिस्कस करते हैं इसमें क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया ना कि जो आपका GATE का एग्जाम होता था उसके लिए देखो ये डेट्स आपके रिजर्व हो जाती थी। ठीक है, पहले वीकेंड का मैंने सैटरडे संडे ले लिया, दूसरे वीकेंड का भी मैं सैटरडे संडे यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर देखो सारी की सारी लड़ाई ना इस डेट पे हो रही है, नाइन्थ वाले पर, है ना। हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर ब्रांच का एग्जाम एक तारीख को हो जाए, वो फ्री हो जाए बच्चे, दूसरे पर्टिकुलर ब्रांच का एग्जाम दो को हो जाए, वो भी फ्री हो जाए, तीसरे पर्टिकुलर ब्रांच का एग्जाम आठ तारीख को हो जाए, चलो इनको भी मान लेते हैं कि ये फ्री हो जाए, हालांकि ये फ्री नहीं होंगे, इनका सिनेरियो मैं बाद में डिस्कस करता हूँ। चौथा हो सकता है कि नाइन्थ ऑफ फेब को जो बच्चे GATE का एग्जाम देने जाएंगे उनके पास जो इंजीनियरिंग सर्विसेज लिखने की अपॉर्चुनिटी थी वो कहीं ना कहीं पर आप छीन रहे हो। सीधा सीधा आप बोल रहे हो कि भाई मैं आपको दो ऑप्शन देता हूँ, या तो GATE दो या तो इंजीनियरिंग सर्विसेज दो, और आप ऐसा नहीं कर सकते हो, ऐसा नहीं कर सकते हो आप कि आप ये बोलो कि आप इन दोनों में से कोई एक एग्जाम चूज कर लो। अगर ऐसा कोई बोल रहा है तो मेरे हिसाब से ये गलत है, इस पर आवाज़ उठानी चाहिए और इसका जो भी बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन होगा ये हम लोगों को निकालना चाहिए जल्द से जल्द। हम किसी की ये अपॉर्चुनिटी नहीं छीन सकते यार कि आप सिर्फ GATE दो या फिर आप सिर्फ ESE दो। और फिर यहाँ पर कहीं ना कहीं पर डिस्क्रिमिनेशन हुआ ना, सपोज कोई बच्चा जिसने फर्स्ट को GATE का एग्जामिनेशन दे दिया, उसके पास नौ तारीख को इंजीनियरिंग सर्विसेज लिखने की अपॉर्चुनिटी है, बट जिस बच्चे का नौ तारीख को ही GATE और ESE है उसके पास तो नहीं है ना अपॉर्चुनिटी, तो ये तो डिस्क्रिमिनेशन हो गया। किसी भी एग्जाम को बोला जाता है कि हमें हमेशा फेयरली कंडक्ट करना चाहिए। फेयरली कंडक्ट करने का मतलब है कि जितने भी बच्चे उस एग्जाम का फॉर्म भर रहे हैं उनके पास फेयर अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए उस एग्जाम को अटेम्प्ट करने के, there should not be any discrimination, right. तो ये तो सीधा सीधा डिस्क्रिमिनेशन वाली बात यहाँ पे हो गई। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि क्या क्या सिनेरियोज बन सकते हैं। मान लेते हैं कि UPSC और GATE ने आपस में बात कर ली, दोनों ने अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली कि भाई मैंने आपसे नहीं पूछा कि मैं नाइन्थ ऑफ फेब को रखूं या ना रखूं, और GATE ने बोला कि चलो कोई बात नहीं, हम लोग आपस में मिलकर एक सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। अब देखिए इसका जो सॉल्यूशन निकलेगा ना उसमें भी बहुत गणित है, उसमें भी बड़ी लड़ाई है, लड़ाई इन द सेंस कि मतलब कुछ प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं निकल पाएगा। क्यों नहीं निकल पाएगा उसकी चर्चा करते हैं। उससे पहले एक एजम्पशन कर लेते हैं। मान लेते हैं कि UPSC जो है वो अपने GATE का एग्जामिनेशन, अपने एग्जामिनेशन की डेट को चेंज नहीं करेगा UPSC. जनरली UPSC को जो कैलेंडर होता है वो फिक्स होता है और वो वर्स्ट टू वर्स्ट केस में तभी चेंज होता है जब आ, कोई बहुत बड़ा इवेंट हो, जैसे कोई इलेक्शन आ गया ना, जैसे अभी लास्ट ईयर अगर आप देखो तो सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स की डेट शिफ्ट हुई थी क्योंकि इलेक्शन आ गया था। तो अगर कोई बहुत बड़ा इवेंट होता है तभी UPSC अपने कैलेंडर को चेंज करता है, अदरवाइज UPSC अपने कैलेंडर को चेंज नहीं करता। तो एजम्पशन ये कि UPSC नाइन्थ ऑफ फेब को प्रीलिम्स करवाएगा और रुड़की को उसने बोल दिया कि भाई अब आप सोल्यूशन निकालो और बताओ क्या बेस्ट सोल्यूशन इसका निकल सकता है। तो अब देखिए क्या क्या सिनेरियोज बन सकते हैं।
आप में से बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हो और शायद रुड़की भी अगर सेम डायरेक्शन पे सोचे कि चलो ठीक है भाई GATE को प्रीपोन कर लेते हैं। अब GATE को प्रीपोन करने में देखो इशू क्या है, सबसे बड़ा इशू GATE को प्रीपोन करने में क्या है। ये आपके पास फेब मंथ का और इधर आपके पास जनवरी का है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या यहाँ पे मामला फंस रहा है। तो आ, आप या मैं शायद यही सलाह उनको देंगे कि चलो कोई बात नहीं, आप एक हफ्ते पीछे चले जाओ, जैसा पहले होता था कि पहले दो वीकेंड आप GATE वाले ले लो और थर्ड वीकेंड आप UPSC को दे दो। तो इसका मतलब ये फर्स्ट एंड सेकंड वाली डेट अगर प्रीपोन होता है तो, तो फर्स्ट एंड सेकंड वाली डेट को तो कोई टच नहीं कर सकता, है ना। तो आप बोलोगे एक काम करते हैं, एक हफ्ते पीछे जाके जनवरी में चेक कर लेते हैं पिछला वीकेंड कौन सा पड़ रहा है। अब जनवरी में भाई देखो वीकेंड पड़ कौन सा रहा है, ये देखो दिखा कुछ यहाँ पे आपको गड़बड़, 25 और 26, ये है गणित। 26 जनवरी को तो नेशनल हॉलीडे होता है ना, आप एग्जाम देने कहाँ जाओगे, किसी स्कूल में जाओगे, किसी ना किसी जगह पे जाओगे ना, जहाँ पर आप जाओगे वहाँ पे तो नेशनल हॉलीडे है। अगर वहाँ पे नेशनल हॉलीडे है तो वहाँ पर तो कोई होगा नहीं, कोई इन्विजिलेटर या फिर कोई भी स्कूल का जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिलने वाला है। तो अगर आप इसको प्रीपोन करते हो, ठीक है, जो कि किया जा सकता है, मैं ऐसा मना नहीं करूँगा कि वो नहीं करेंगे, क्या पता प्रीपोन करें, बट अगर करेंगे तो भाई सारा का सारा जो दाव है ना वो यहाँ पे आके फंस जा रहा है छब्बीस जनवरी को। छब्बीस जनवरी वाली जो डेट है ना, इसकी वजह से प्रीपोन करना थोड़ा सा मुश्किल है। अब आप बोलोगे तो सर ऐसा भी तो कर सकते हैं कि एक और हफ्ते पीछे चले जाएं, यानी कि 18 और 19 को एग्जाम कंडक्ट करवा दें, 18 को सैटरडे 19 को संडे। ऐसा भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि इससे क्या होगा कि जो दो अलग अलग ब्रांचेज हैं, जैसे मान लो किसी बच्चे ने 18 और 19 को दिया और किसी और ब्रांच ने दो तारीख को और 9 तारीख को दिया, सॉरी दो तारीख और तीन तारीख को दिया, तो उनके बीच में ना करीबन पंद्रह दिन का आप गैप कर दे रहे हो, है ना। ये भी एक तरीके से डिस्क्रिमिनेशन या Unfair एडवांटेज ही तो दिया आपने अदर ब्रांचेस को, है ना, कि आपने उसमें पंद्रह दिन का गैप दे दिया उन लोगों को तैयार करने का। तो वन वीक का गैप ठीक है, समझ में आता है, पाँच दिन का गैप होता है, थोड़ा सा इसलिए भी मेंटेन करते हैं, बच्चों को ट्रैवल करना होता है, अलग अलग जगह पे जाना होता है। तो ये पंद्रह दिन वाली पॉसिबिलिटी भी मेरे हिसाब से फीजिबल नहीं है, है ना। और अगर आप इतना पीछे चले जाते हो कि आप अट्ठारह और उन्नीस को GATE का एग्जाम करवा रहे हो, तो मतलब यार कहीं ना कहीं पे फिर आपको अब तक इन्फॉर्म कर देना चाहिए था, ठीक है। अगर आप एग्जाम की डेट को इतना पीछे लेके आने वाले हो तो अब तक आपको आइडियली इन्फॉर्म कर देना चाहिए था। बट मेरे हिसाब से preponement is not the solution, और प्रीपोनमेंट शायद वो करे भी नहीं इन दो डेट्स की वजह से। अगर शायद ये एक वीक जाने से पहले ये डेट अगर तेईस चौबीस होती है ना, या मान लो ये डेट आपकी सत्ताईस अट्ठाईस होती, तो भी शायद वो ऐसा कर देते हैं, है ना। तो एक चीज़ यहाँ पर ये भी हो सकती है, आप बोलो सर ज़रूरी है कि एग्जाम वीकेंड को ही करवाएं, भाई ये करवाना तो मजबूरी है, ठीक है, एग्जाम तो वीकेंड पे ही होगा, ये आप और मैं रोक नहीं सकते, ठीक है, राइट। तो पहला तो देखो यहाँ पे सारा का सारा दांव पेच फेल हो गया। अब दूसरा सिनेरियो क्या आता है, दूसरा सिनेरियो ये आता है कि GATE का एग्जाम हम लोग पोस्टपोन कर दें पार्शियली। पार्शियली पोस्टपोन करने का मतलब क्या है, मतलब ये है कि कुछ ब्रांचेस का एग्जामिनेशन आपका एक और दो, यानी एक और दो वाली डेट में तो कोई दिक्कत नहीं, ये तो होगा। फिर आप बोलो कि ठीक है नौ और दस UPSC को दे दो, पंद्रह और सोलह हम पकड़ लेते हैं। तो अब देखो यहाँ पे वापस से वही मामला गड़बड़ हो जाएगा। क्या फर्स्ट एंड सेकंड को आपने दे दिया GATE को, फिर UPSC बीच में आ गया, फिर उसके बाद GATE के दो अलग ब्रांचेस का एग्जामिनेशन करवा रहे हो। कितने दिन का गैप मिल रहा है? पंद्रह दिन का गैप। पूरा का पूरा GATE का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने में अगर हम पंद्रह दिन का टाइम ले रहे हैं तो इसमें कुछ पर्टिकुलर ब्रांचेस को आप सर्टेन एडवांटेज तो दे ही रहे हो ना, एक्स्ट्रा पंद्रह दिन का उनका टाइम दे रहे हो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि भाई ईसी वाले का मैकेनिकल से क्या कंपटीशन, बट मेरे कहने का मतलब ये है कि फिफ्टीन डेज के अंतर्गत अगर आप पूरा का पूरा एग्जामिनेशन करवा रहे हो, एक एग्जाम को आप पंद्रह दिन एक्स्ट्रा दे दे रहे हो, तो यार ऐसा कभी GATE का कल्चर तो रहा नहीं है, है ना। तो एक तरीके से आप अपने कल्चर से ही कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो या जो आपका ट्रेंड रहा उस ट्रेंड से आप कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, ठीक है। तो पार्शियली अगर आप GATE को पोस्टपोन कर रहे हो ना, तो यहाँ पर ये इशू आने ही वाला है। और इतना बड़ा गैप अगर आप दे दोगे ना बीच में, और क्योंकि बीच में UPSC का भी एग्जामिनेशन आ रहा है, तो इतने बड़े गैप के साथ साथ बीच में एक दूसरे एग्जाम को प्लग इन करना, मुझे लगता है कि ये दोनों ही ऑर्गेनाइजिंग बॉडी के लिए थोड़ा मुश्किल काम होगा, है ना। और देखो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह भी आप समझने की कोशिश करो, ऐसा भी होगा ना जैसे कुछ बच्चे सपोज एक तारीख को कोई ईसी का स्टूडेंट हुआ, उसने एक तारीख को ईसी का एग्जाम दे दिया, दूसरा फॉर्म जो उसने भर रखा वो डेटा साइंस का भर रखा हुआ है, और हो सकता है डेटा साइंस का एग्जामिनेशन पंद्रह तारीख को, समझिए इस बात को, है ना। तो फिर बीच में जो उसको इतने दिनों का वेट करना पड़ रहा है कि बीच में फिर वो जाके इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन देगा, फिर उसके बाद वापस आकर डेटा साइंस का एग्जामिनेशन यहाँ पे पंद्रह तारीख को देगा। तो देखो कुल मिला जुला के मेरे कहने का मतलब यही है कि इस जगह पर जो ईसी वाला बच्चा है वो बोलेगा कि भाई मेरा आप ईसी वाला एग्जाम पंद्रह को करवाओ ना, आप डीए वाला एग्जामिनेशन एक तारीख को कर दो, क्योंकि मुझे ईसी में दस बारह दिन तेरह दिन चौदह दिन एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, मैं उस दस बारह तेरह दिन में दो तीन सब्जेक्ट अच्छे से प्रिपेयर कर लेता, है ना। तो पार्शियल पोस्टपोनमेंट भी मुझे इसका कोई सोल्यूशन नज़र नहीं आ रहा है। अब एक तीसरा सिनेरियो यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि कंप्लीट ही पोस्टपोन कर दो। कंप्लीट पोस्टपोन का मतलब ये है कि आप जो GATE का एग्जामिनेशन है नौ तारीख दे दो कि भाई आप ले जाओ UPSC, पंद्रह तारीख और सोलह तारीख वाला जो वीकेंड है इसमें पहला एग्जाम आप कंडक्ट करवा लो, और उसके बाद जो बाईस और तेईस वाला दिन है इस दिन आप दूसरे ब्रांचेस का, क्योंकि दो वीकेंड आपको चाहिए तो वीकेंड आप अपना पंद्रह तारीख से स्टार्ट करो और तेईस तारीख को ख़त्म करो। इससे हम सभी लोग भली भांति से परिचित हैं या हम इन चीज़ों के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, तो इसमें मुझे नहीं लगता किसी को भी कोई इशू होगा, हर कोई ईजिली इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेगा। इसमें भी मगर एक प्रॉब्लम है। इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने एग्जामिनेशन की डेट को इतना आगे शिफ्ट कर दिया तो रिजल्ट भी शिफ्ट हुआ, रिजल्ट शिफ्ट होने की वजह से फिर आपका काउंसलिंग की डेट शिफ्ट होंगी, काउंसलिंग की डेट शिफ्ट होंगी तो जो आपकी एमटेक की क्लासेस चलने वाली होंगी उनकी डेट शिफ्ट होंगी। तो एक तरीके से जो आई का एकेडमिक करिकुलर है एमटेक का, वो आपने पूरा का पूरा हिला दिया अगर आप ऐसा करते हो तो, है ना। तो यहाँ पे भी कहीं ना कहीं पे वो मुद्दा नजर ही आ रहा है, ठीक है। तो आप मुझसे पूछोगे सर फिर इसका आ, इसका बेस्ट सॉल्यूशन क्या है? बेस्ट सॉल्यूशन से पहले एक बार वर्स्ट पॉसिबिलिटी देख लेते हैं कि एक और क्या सबसे वर्स्ट पॉसिबिलिटी बन बन सकती है। और मैं भगवान से दुआ कर रहा हूँ कि भाई ये वाली पॉसिबिलिटी ना बना दें वो लोग। इसमें देखो क्या दिक्कत आएगी। इसमें अगर आप समझने की कोशिश करें तो हो सकता है कि फर्स्ट एंड सेकेंड GATE ले ले, उसके बाद बोले कि भाई एक वीकेंड मुझे और दे दो आठ तारीख को, ये ब्लू कलर वाले सारे GATE हैं। नौ तारीख वाला तो आपका UPSC, मैं इसको सर्कल कर देता हूँ। ध्यान से समझ लो मेरी बात को, ठीक है? फिर मैं आपको सॉल्यूशन भी बता रहा हूँ कि इसका सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं, हम लोग अपनी तरफ से कैसे आवाज़ इसमें उठा सकते हैं, ठीक है? तो सुन लो अच्छी तरीके से। फिर वो बोले कि भाई आप अगले वीकेंड का चाहे सैटरडे या संडे जो लेना चाहते हो वो आप चूज़ कर लो, ठीक है? जो भी आप सैटरडे या संडे लेना चाहते हो नेक्स्ट वीकेंड का वो आप चूज़ कर लीजिए। अच्छा भाई, यानी कि ये पंद्रह या सोलह में से कोई भी एक डेट उसने दे दिया। अब इसमें गड़बड़ क्या है? इसमें गड़बड़ ये कि सपोज अगर मैंने एक और दो तारीख को GATE का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवा लिया, फिर मैंने आठ तारीख को कंडक्ट करवाया, आठ के बाद मैंने बोला कि चलो ठीक है भाई आठ ही तक तो करवा रहा हूँ, नौ को आपको दे रहा हूँ UPSC का एग्जाम अटेम्प्ट करने का मौका, आप करो अटेम्प्ट। इसमें प्रॉब्लम ये है कि सपोज आठ तारीख को कोई बच्चा GATE का एग्जामिनेशन देता है, है ना, उसका सेंटर पड़ा हुआ है दिल्ली में कहीं पे किसी पर्टिकुलर जगह पे, ठीक है, और जब UPSC का उसने फॉर्म भर दिया था तो UPSC का फॉर्म भरते टाइम पे हो सकता है कि UPSC का एग्जाम देने के लिए उसने सेंटर कहीं और पे डाल रखा हो कि शायद मैं जयपुर से दूंगा UPSC का एग्जामिनेशन, GATE का एग्जाम दे के मैं चला जाऊंगा घर एक हफ्ते के लिए, आराम से मैं जयपुर में जाके दूंगा। तो आप मुझे बताइए क्या ऐसा पॉसिबल है कि आठ तारीख को वो शाम तक GATE का एग्जामिनेशन देकर आए, फिर वापस ट्रैवल करके सुबह सुबह पहुँचे और यहाँ पर UPSC का एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करे? तो यहाँ पे ट्रैवलिंग या फिर अगर स्टूडेंट कुछ certain of number of students का सेंटर चेंज हो गया या उन्होंने लोकेशन दूसरी डाल रखी है UPSC का एग्जामिनेशन प्रीलिम्स का देने के लिए, तो उनके लिए दिक्कत। और मैं कह रहा हूँ इन सारी दिक्कतों के बावजूद है यार, आप दो बड़े एग्जाम्स के बीच में सिर्फ एक दिन का गैप नहीं दे सकते। फिर से वही डिस्क्रिमिनेशन वाली बात है। कहाँ पे है डिस्क्रिमिनेशन? जिस बच्चे ने एक तारीख को GATE का एग्जाम दे के जो फ्री हो गया, उसके पास तो सात दिन का टाइम है, वो मजे से पैदल चल के भी पहुंच जाएगा सेंटर पे। जो बच्चा आठ तारीख को एग्जाम दे रहा है उससे आप बोल रहे हो कि भाई तू एग्जाम दे रात में और सुबह सुबह UPSC का एग्जाम अटेम्प्ट कर। समझ रहा मेरी बात को? तो ये तो वर्स्ट पॉसिबिलिटी भाई, है ना। यानी कि प्री पोन में छब्बीस जनवरी मुद्दा बन जा रहा है। अगर आप पार्शियल पोस्टपोन कर रहे हो तो पहले वीकेंड में GATE, दूसरे में UPSC, तीसरे में GATE और इनके बीच में पंद्रह दिन का गैप। ये यार इस बात का मुझे तो एज ऑफ now कोई सेंस नहीं लग रहा है। तीसरा सिनेरियो कि फर्स्ट वीकेंड आप बड़ा दिल दिखाते हुए दे दो UPSC को, बाकी दोनों वीकेंड आप कवर कर लो, बट इसमें फिर उनका करिकुलम और ये सब चीज़ चेंज हो जाएगी। ये रही आपके सामने वर्स्ट पॉसिबिलिटी। तो मेरे हिसाब से सोल्यूशन क्या है? देखिए मेरे हिसाब से जो बेस्ट टू बेस्ट सोल्यूशन है वो ये है कि आप इसका कंप्लीट पोस्टपोनमेंट कर दो, है ना। कंप्लीट पोस्टपोनमेंट का मतलब फर्स्ट वीक आप UPSC को दे दो कि भाई आप पकड़ लो, सेकेंड वीक आप ले लो, पंद्रह सोलह ले लो और बाईस तेईस आप इसको यहाँ पर पकड़ लो, ठीक है। मेरे हिसाब से, मैं ऐसे नहीं बोल रहा ऐसा ही होगा, ये मेरे हिसाब से सोल्यूशन है। तो रिजल्ट और इन सब की बात क्या है, रिजल्ट लाना तो आपके हाथ में ना, कौन सा आपको मैनुअली कॉपी चेक करनी है, थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर लो वहाँ पे, थोड़ा जो रिजल्ट का डेट है, जो आपके काउंसलिंग का डेट है वो आप फिक्स रखो।
भाई आप जो डेट देते हो है ना, उस आगे की जो डेट्स हैं उसमें आपको ही काम करना ना, बच्चे की मेहनत तो यहाँ तक खत्म हो गई, तो आप थोड़ा ज़्यादा मेहनत कर लो, आप थोड़ा पहले पहले चीज़ें करवा लो, है ना। ज़रूरी कि आप उसी पेस से चलोगे, अगर कोई ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन फंस रही है तो आप थोड़ा पहले भी इन चीज़ों को करवा सकते हैं। तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन, अब यार देखो मैं कोई अथॉरिटी तो हूँ नहीं, ना तो मैं UPSC की कोई अथॉरिटी हूँ, हालांकि मैंने UPSC एग्ज़ाम निकाला हुआ है, बट इसका मतलब ये नहीं कि मेरे बोलने से कुछ हो जाएगा। हम सब के बोलने से हम सबको एक प्रॉपर एक, एक सिस्टमेटिक अगर हम अपनी बात को वहाँ तक पहुँचा देंगे तो मुझे लगता है कि फिर इसका कोई ना कोई प्रॉपर सोल्यूशन निकालना चाहिए, क्योंकि मुद्दा तो जेन्युइन है। ऐसा नहीं कि हम अपने कंफर्ट जोन में जाने के लिए कुछ कर रहे हैं या हम ऐसा बोल रहे हैं कि GATE का एग्जाम ही मत करो। हम तो कह रहे हैं भाई करवाओ, प्रॉपर तरीके से करवाओ ना, डिस्क्रिमिनेशन मत करो, सबको सेम अपॉर्चुनिटी दो, सारे लोगों के पास सेम अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, है ना। कम से कम एक हफ्ते का टाइम तो आपको देना चाहिए ना, अगर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज अटेम्प्ट करना चाह रहे हैं तो, राइट। तो अब मैंने क्या किया, आप पूछोगे सर आपने ये सारी बातें तो बता दी, तो आपने इसमें क्या किया, आपकी तरफ से आ, क्या सॉल्यूशन निकल सकता है या क्या आप सोच रहे हो। तो देखो मैंने अपनी तरफ से क्या किया, मैंने प्रॉपर मेल ड्राफ्ट करके एज ए स्टूडेंट मैंने आईआईटी के जो हेल्प डेस्क है वहाँ पे मैंने प्रॉपर मेल कर दिया। मैं आप लोगों के लिए एक बार मेल भी पढ़ देता हूँ। तो मैं ये मेल कर चुका हूँ। सब्जेक्ट पे मैंने डाला हुआ inquiry regarding GATE 2025 exam date and potential clash with engineering services prelims examination. ये मेल मैंने IIT roorkee को कर दिया है और मैं चाहूँगा कि बिल्कुल सिमिलर लाइंस पे आप अपने इश्यूज को और अच्छे से इलेबरेट करते हुए आप लोग भी ये मेल ज़रूर कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि हम इसमें एक जेन्युइन बात की चर्चा कर रहे हैं जिसका कि हमारा हक है, हमारा राइट है, ठीक है, राइट। तो मैंने इसमें लिखा dear sir madam, I hope this email finds you well. I am writing to seek clarification regarding the exact date of the GATE 2025 examination. As a prospective candidate, I am concerned about a potential scheduling conflict between the GATE 2025 exam and the Engineering Services Prelims examination, which are both pivotal for my future career plans. Could you kindly confirm the exact date of the GATE 25 exam? Additionally, if there is any information on measure to address such scheduling conflicts, it would be greatly appreciated. I am attaching UPSC calendar for the reference. यहाँ पर देखो मैंने UPSC का कैलेंडर भी रेफरेंस के लिए अटैच कर दिया और जो इसमें एग्जाम की डेट्स हैं उसको मैंने यहाँ पे हाईलाइट भी कर दिया सो that उनको ज़्यादा ढूंढना ना पड़े। Your timely response will greatly assist me in my preparation and planning for these important examination. Thank you for your understanding and assistance. Best regards. ठीक है, तो ये मैंने मेल कर दिया है, ठीक है। तो ये <clears throat> अगर आपको इस मेल का टेक्स्ट चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट कर देना, अदरवाइज अगर आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा तो आप यहाँ से भी ले सकते हो, अदरवाइज आप खुद भी अपनी भाषा में मेल भेज सकते हो, ठीक है। तो अब ये मेल भेजना कहाँ पे है, देखिए अगर आप आईआईटी गूगल में आपको डालना IIT Roorkee gate 25, जो वेबसाइट खुल जाएगी उसमें अगर आप नीचे जाओगे ना तो नीचे आप लोगों को ये हेल्प डेस्क दिख जाएगी। यहाँ पर आप अपने इश्यूज़ को एड्रेस कर सकते हो कि मेरा ये पर्सनल इशू भाई मैं GATE और ESE दोनों देना चाहता हूँ, और आप जल्द से जल्द इसके बारे में क्लैरिफाई कर दीजिए, सो that हम लोग अकॉर्डिंगली एक, एक, एक डिसीजन बना पाएँ, एक हम लोग अपना मूड लेके आ पाएँ प्रिपरेशन वाले माहौल में, है ना। तो अगर आप मुझसे पूछोगे कि सर आ, <laughs> कि हम तो सिर्फ GATE की तैयारी कर रहे हैं सर, हमें तो इंजीनियरिंग सर्विसेज से कोई लेना देना नहीं, तो जाहिर सी बात है फिर ये वीडियो आपके लिए नहीं है, है ना। अगर आप GATE की तैयारी करो फुल फोकस से GATE की तैयारी करते रहो। कोई अगर सिर्फ इंजीनियरिंग सर्विसेज ही कर रहा है सर हमको तो GATE करना ही नहीं, हमको तो सिर्फ इंजीनियरिंग सर्विसेज देना है, वेरी गुड भाई, आप इंजीनियरिंग सर्विसेज का एग्जाम दीजिए। बट मुझे ऐसा लगता है कि मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स दोनों एग्जाम्स को अटेम्प्ट करना चाहेंगे। अगर मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स दोनों एग्जाम को अटेम्प्ट करना चाहेंगे तो दोनों लोगों को यार वैलिड, फेयर और without any discrimination same opportunity मिलनी चाहिए। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा सदियों से होता आया है बड़े एग्जाम्स के लिए, ठीक है। ऐसे एग्जाम्स जहाँ जिसके निकालने से हमारा पूरा का पूरा फ्यूचर, दिशा दशा सब चेंज हो जाती है, तो ऐसे एग्जाम्स में हम सभी लोगों को यार एक वैलिड अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए। सिलेक्शन होना ना होना बात की बात है, बट GATE का एग्जामिनेशन या ESE का एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करने की अपॉर्चुनिटी अगर हमसे ले ली जाए, ये मेरे हिसाब से गलत है। तो हमें हमारे जितने भी ज्यूरिसडिक्शन में जो चीज़ें हैं, जितनी हमारी पकड़ में चीज़ें, तो वो हमें ज़रूर। एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं इसमें आपको और बता दूं कि ये मेल तो मैंने काफ़ी पहले कर दिया था, ठीक है, मेरे मेल पे तो रिप्लाई नहीं आया हुआ है, बट हाँ one of my friend has got the reply, और उसमें आईआईटी ने एक चीज़ बहुत क्लियर कट बोली है। आईआईटी ने क्लियर कट बोली है कि we will try to avoid this possible clash. आपने बोल तो दिया कि हम इस पॉसिबल क्लैश को अवॉइड करने का ट्राई करेंगे, बट जो मैंने आपको सिनेरियो समझाए उन सारे सिनेरियोज में आपको बेस्ट सिनेरियो चूज करके इस क्लैश को अवॉइड करना चाहिए। Okay, so thank you so much. ऐसे और भी मेरे पास कुछ और इश्यूज़ हैं जो मैं आप लोगों के लिए बीच बीच में लाता रहूँगा, कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। एंड uh, इतना ही बाकी यार, अगर आप अभी भी अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहते हो तो यार बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन में आपको अनअकैडमी प्लस पे आने का मौका मिल रहा है। आपको देखो कोड कौन सा लगाना है, ठीक है, ये कोड लगाओ भाई, अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ, ठीक है। कंटेंट यार आपको टॉप नॉच मिलेगा, आप किसी भी सब्जेक्ट का देखोगे मैं गारंटी देता हूँ ऐसा कंटेंट पूरे इंडिया में किसी के पास नहीं होगा जो मैं आप लोगों को डिलीवर कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने आप लोगों के लिए एनालॉग भी स्टार्ट किया हुआ है, वहाँ पर भी अगर आप आके देखोगे तो एनालॉग का डर आपका पहली दूसरी क्लास से निकल जाएगा। सिस्टमैटिक हम लोग स्टडी कर रहे हैं, केसेस बना रहे हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस मैं वहाँ पर अटेम्प्ट करवा रहा हूँ और उन सारी बातों की चर्चा भी कर रहा हूँ कि जो GATE 2025 में पूछे जाते हैं। ज़्यादातर लोग किस बात पे चर्चा कर रहे हैं कि 24 तक क्या पूछा गया उतना ही पढ़ा के बच्चे का खत्म कर दो, बट यार मैं इस बात पे फोकस करता हूँ कि 25 में क्या पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो अभी भी अगर आपने डिसीजन नहीं लिया है तो ले लो, अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ, क्लासेस अटेंड करो, मैं आप लोगों की हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी हूँ। याद रखना ये ऑफर आपका सिर्फ और सिर्फ थर्टीन्थ ऑफ जुलाई तक वैलिड है, उसके बाद फिर से शायद प्राइसेस हाइक हो जाएंगे, फिर ये ऑफर कब आएगा ये नहीं पता, बट अगर आप आना चाहते हो अभी आ सकते हो।
प्राइसेस आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव कर दिए गए। So thank you so much everyone, see you in another video.